वेरी वेरी गुड आफ्रनून बच्छों, वेरी वेरी गुड आफ्रनून आज के इस सेक्षन में मैं आपके लिए कुछ इंपोर्टेंट कंजॉंक्शन्स और लेकर के आया हूँ इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको not only dot dot but also either dot dot are और neither dot dot nor के बारे मताया था आज आपके सामने सबसे पहले ये सेंटेंस है इस सेंटेंस को देखें और बताएं कि इसमें क्या एरर है और फिर उसके थ्रू हम समझेंगे कि उन कंजॉंक्शन्स को हम कैसे यूज करते हैं ये सामने आपके सेंटेंस है बिलकुल बहुत पार इस तरीके क्वेस्टन्स आपके एक्जाम्स में आपको दे जाते हैं तो देखें बच्चो यहां ये जो आपनी he as well as लिखा है न he as well as I आप देख रहे होंगे I को और he को as well as के द्वारा हमने क्या किया है जोड़ा हुआ है तो क्या यहां I के साथ am और क्या यहां my का use सही है नहीं सही है गलत है बच्चो आपको ये जानना होगा कि जब भी हम as well as say दो अलग-अलग subjects को जोड़ते हैं तो हमें पहले वाले subject के अनुसार verb, pronoun, adjective वगरे का प्रियोग करना होता है तो यहां am I के अनुसार नहीं आएगा I के अनुसार ना करके हमको he के अनुसार चलना होगा और am के अस्थान पे क्या लेना होगा? इस लेना होगा, ठीक है? और my के अस्थान पे क्या लेना होगा? इस लेना होगा, clear? यानि as well as के साथ he के अनुसार चलना होगा न कि I के अनुसार ऐसी कंडिशन में आप ये भी कह सकते हैं कि I के साथ इस भी लग सकता है देख लें he as well as I is doing his work carefully हो जाएगा अगर आपने कम समझा हो तो ये sentence फिर से करके देखें आप बहतर कर लेंगे आप ये sentence the students along with the students along with the teacher is absent from the class अब ऐसा लगेगा आपको कि यहां पे the teacher है तो इस सही है बट इस यहां पे गलत है बच्चों क्यों गलत है कि जैसे as well as के साथ आपको पहले वाली सब्जेक करुशार चलना होता है वैसे ही along with के साथ भी हमको पहले वाली सब्जेक करुशार चलना होता है तो अगर the students है along with से पहले तो यहां पर इस न हो करके क्या हो जाएगा आर हो जाएगा the students along with the teacher are absent from the class यह teacher के साथ साथ जो students हैं वो भी क्लास से क्या है अप्शेंट है तो आपके मन में आ रहा होगा कि ऐसी और कौन-कौन सी कंजॉंक्शन या कौन-कौन सी फ्रेजिज हैं जिनके होने पर हमें पहले वाले सब्जेक के अनुसार यूज करना होता है तो वो यह हैं बच्चों यह सारी कंजॉंक्शन आपकी कभी भी अगर as well as का का प्रियोग हो, विद का प्रियोग हो, अलांग विद का प्रियोग हो, तोगेदर विद का प्रियोग हो, बसाइड का प्रियोग हो, लाइक का प्रियोग हो, बत का प्रियोग हो, रैदर दैन का प्रियोग हो, इन अदेशन तो का प्रियोग हो, एंद नॉत का प्रियोग हो इनक्लोडिंग का प्रियोग हो, एक्स्क्लोडिंग का प्रियोग हो, लिट बाई का प्रियोग हो, अकंपनीड बाई का प्रियोग हो, गवर्ण बाई का प्रियोग हो, आर्गोनाइजड बाई का प्रियोग हो, कंडक्टेड बाई का प्रियोग हो, कैंसिल बाई का प्रियोग हो in comparison to का प्रयोग हो तो इनके रहने पर हमको पहले वाले सब्जिक के अनुसार वर्व वोगर्य का क्या करना होता है प्रयोग करना होता है अगर आपने अभी भी कम समझाओ तो एक सेंटेंस और ले करके देखते हैं और देखें कि अब आप कर लेंगे यू एंड नाट आई बच्चो है ना यू एंड नाट आई एम गिल्टे क्या लिखा है यू एंड नाट आई एम गिल्टे तो जैसे आपने देखा यू के बाद एंड नाट का प्रयोग है तो आई के अनुसार नहीं चलेंगे किसके अनुसार चलेंगे यू के अनुसार चले तो यू तो M नहीं लेगा न, क्या ले लेगा, R ले लेगा, है न, थोड़ा बूत और समझ में आया होगा, अगर कम समझ में आया, तो ये sentence और एक देखते हैं, ये, अगर accompanied by का प्रियोग है, led by का प्रियोग है, governed by का प्रियोग है, conducted by का प्रियोग है, called by का प्रियोग है, postponed by का प्रियोग है, cancelled by का प्रियोग है, including है, excluding है, with है, along with है, together with है, and not है, in comparison to है, in addition to है, as well as है, besides है, like है, but है, अगर ये हैं तो हमें पहले वाले सब्जिक के आधार पे चलना है तो जैसे हमने देखा accompanied by तो हमें the king के आधार पे चलना है न कि the ministers के आधार पे तो यहाँ पे वाज और लिडी क्या है आपका सही है ऐसा लगेगा न, the king accompanied by his ministers were walking ऐसा बोलनी में अच्छा लगेगा लेकिन जैसे हमने जाना कि accompanied by दिया गया है तो हमको the king के अनुसार चलना है जो already यहाँ पे क्या दिया गया है सही दिया गया है I hope कि यह conjunctions या words, phrases आप तयार कर लेंगे इनके होने पर हमको पहले वाले सब्जिक के अनुसार वर्ब वगरे का क्या करना होता है प्रियोक करना होता है इसी तरह की और conjunctions को और अधिक बहतर uses के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें छोड़े छोड़े points हैं जो हमिशा आपके exam समें काम आते हैं अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे अगली तपकेली गुद्बाइ वाइब नाईश दे थैंक यू बच्छो